जय हिंद दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है चैनल पे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आर्मी रिलेशन भर्ती के 10 ऐसे महत्वपूर्ण सेंटर जहाँ पे सिर्फ 50 लड़कों का Batch बनता है। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, सिर्फ 50 लड़कों का Batch, जिसमें से बहुत सारे बंदे पकड़े जाते हैं। इसके साथ साथ आपको बताऊंगा कि अदर का चांस कितना होता है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दो यार, उसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि आपके काम की चीज़ें इस चैनल पे रेगुलर आने वाली हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं डालता रहूँगा, और शेयर भी कर दो। चलो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हमारा सबसे पहला जो सेंटर है वो है Guard Regiment, जिसे हम ब्रिगेड ऑफ Guard Regiment भी बोलते हैं, जो कि Kamptee महाराष्ट्र में पड़ता है। यहाँ पे दोस्तों जो Batch बनता है वो 50 का बनता है, जिसमें से करीब 25 से 35 बंदे पकड़े जाते हैं। अगर हम बात करें टाइमिंग की तो आपको 5:45 फुल टाइमिंग दी जाती है। यहाँ का ट्रैक दोस्तों बिल्कुल रोड रनिंग यहाँ पे होती है, तो जो लोग जूते में प्रैक्टिस करते हैं, रोड में प्रैक्टिस करते हैं, उनके लिए काफ़ी मदद मिलने वाली है। अब जो हमारा मेन क्वेश्चन है कि अदर सेंटर का चांस कितना होता है, तो अदर सेंटर की बात करें तो दोस्तों सबसे पहले आपका 100 का फिजिकल होना चाहिए। उसके साथ साथ अगर आपका फादर रिलेशन है तो आपके लिए काफ़ी ईजी होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे अदर सेंटर का चांस कम से कम 40 से 50% होता है, तो अदर सेंटर फादर रिलेशन यहाँ पे हो सकते हैं। तो दोस्तों हमारा जो दूसरा सेंटर है वो है MIRC centre, जिसे हम मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री रेजिमेंट सेंटर भी बोलते हैं, जो कि Ahmednagar महाराष्ट्र में पड़ता है। तो यहाँ पर भी दोस्तों 50 बंदों का Batch बनता है, चाहे वो GD हो, ट्रेडमैन हो या फिर कोई और भी ट्रेड हो। इसके साथ साथ दोस्तों टाइमिंग जो दी जाती है फुल 5:45 आपको दी जाती है। अगर हम बात करें यहाँ का ट्रैक कैसा है तो दोस्तों यहाँ पर भी आपको रोड रनिंग कराई जाती है, जो कि आपके लिए काफ़ी मदद करने वाला है। साथ में दोस्तों अगर बात करें अदर सेंटर की तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ, जिन लोगों का फादर रिलेशन है, साथ में दोस्तों 100 का फिजिकल है, उन लोगों के लिए चांसेस बढ़ जाते हैं यहाँ पर। उसके साथ साथ दोस्तों आपको रिटर्न में भी अच्छा करना होगा, कम से कम 40 के ऊपर क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे, तभी आपका चांस बनेगा। तो दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट सेंटर है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ये है JAK Li सेंटर, जिसका फुल फॉर्म है Jammu and Kashmir light infantry centre, जो कि Srinagar में पड़ता है। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेंटर है, क्योंकि देखो यहाँ पे जो है Batch ना 50 का नहीं बल्कि 30-40 ऐसे बनता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो जम्मू एंड कश्मीर Srinagar में पड़ता है वहाँ पे थोड़ा आपको ऑक्सीजन की तकलीफ होती है, इसलिए बच्चों का कम Batch बनाया जाता है। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको टाइमिंग भी ज़्यादा दी जाती है, मतलब मान लीजिए आपका 5:45 फुल टाइमिंग होता है तो छः छः पंद्रह आपको टाइमिंग दी जाती है, आप उसके अंदर रनिंग कर सकते हैं।
और साथ में दोस्तों यहाँ का जो ट्रैक है वो आपको ग्राउंड मिलेगा, एक चार चक्कर आपको लगाने पड़ेंगे चार चार सौ मीटर के। तो जो लोग ग्राउंड में प्रैक्टिस करते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा सेंटर है। उसके साथ साथ दोस्तों देखो, अगर अदर सेंटर की बात करें तो यहाँ पे डेफिनेटली अदर सेंटर का चांस है, अमूमन यहाँ पे वैकेंसी होनी चाहिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे दोस्तों देखो Srinagar में पड़ता है, वहाँ पे ज़्यादा बंदे जाते नहीं हैं, जे एंड के में ज़्यादा लोग जाते नहीं हैं भर्ती देखने। तो यहाँ पे JAK Li सेंटर में जो है, जो जम्मू एंड कश्मीर के लोग हैं वही आते हैं ज़्यादा, अदर स्टेट के आते ही नहीं है। तो अदर सेंटर का चांस यहाँ पे बढ़ जाता है। तो अगर आप जाना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। दोस्तों हमारा चौथे नंबर का जो सेंटर है वो है Grenadiers regiment Jabalpur. तो यहाँ पर भी दोस्तों आपका 50 का Batch बनता है, चाहे वो जीडी हो, ट्रेडमैन हो या फिर टेक्निकल हो। साथ में दोस्तों यहाँ पे थोड़े से कम बंदे पकड़ते हैं, मान लीजिए आपको 15 से 20 बंदे ही एक Batch में पकड़े जाते हैं। और टाइमिंग भी थोड़ा कम दी जाती है, करीब आपको 5:30 से 5:40 तक दी जाएगी, उससे ज़्यादा नहीं दी जाती है। तो दोस्तों अगर बात करें यहाँ के ट्रैक की, तो दोस्तों यहाँ का ट्रैक 400 मीटर का नहीं है, यहाँ पे आपको रोड रनिंग करनी है, कोई आपको 1600 मीटर लगाना है बस। इसके अलावा दोस्तों थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है क्योंकि यहाँ पे पूरा एकदम गोल चक्कर नहीं है, आपको पेड़ों के बीच से इधर उधर होके जाना पड़ता है। तो जो लोग पहली बार जाएंगे उनके लिए थोड़ी सी मुश्किलात होगी, लेकिन दोस्तों आप लोग कर लेंगे, मुझे पता है। अगर बात करें अदर सेंटर का कितना चांस होता है, तो दोस्तों देखो जीडी में अदर सेंटर का चांस होता है, ट्रेडमैन में तो बिल्कुल ना के बराबर चांस है, क्योंकि 15 से 20 वैकेंसी आती है, उसमें भी सेल्फ सेंटर आ जाते हैं, तो अदर का कोई चांस नहीं होता। जीडी में चांस होता है जिनका फादर रिलेशन होगा और 100 का फिजिकल होगा। दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट सेंटर है वो है mahar regiment, जो कि Saguar में पड़ता है। तो यहाँ पर अगर बात करें कितने का Batch बनता है, तो दोस्तों यहाँ पे अमूमन 50 से 70 का Batch बन जाता है, ठीक है, तो अच्छा है। और यहाँ पे साथ में 35 से 40 बंदों को भी पकड़ लेते हैं, तो इतना चलता है दोस्तों, 50 से 70 में 40 बंदों को पकड़ रहे हैं तो काफ़ी अच्छा है। उसके साथ साथ अगर बात करें टाइमिंग की, तो 5:45 आपको पूरी टाइमिंग दी जाती है, आप उसके अंदर रनिंग कर सकते हैं। अगर बात करें ट्रैक की, तो ट्रैक दोस्तों देखो यहाँ का फिक्स ट्रैक नहीं है, ट्रैक जो है चेंज होता रहता है। तो काफ़ी बच्चों से पूछा मैंने, तो उन्होंने बताया कभी 2 राउंड लगा देते हैं आठ आठ सौ मीटर के, कभी दूसरे ट्रैक पे हो जाती है। तो दोस्तों इनका फिक्स नहीं है। साथ में इनका बड़ा ग्राउंड है जहाँ पे 2-3 ट्रैक है, तो वहाँ पर भी कहीं, कहीं पर भी ये रनिंग करा देते हैं। तो आप अपनी प्रैक्टिस जारी रखिए, रनिंग तो आप कर ही लेंगे अगर आपकी प्रैक्टिस है तो। अदर सेंटर की बात करें तो दोस्तों अदर सेंटर का जैसा कि मैंने अभी पिछले 4 सेंटर में जो बताया है कि जीडे में आपका चांस होगा, 100 का फिजिकल होना चाहिए, साथ में फादर रिलेशन होना चाहिए और आपको पेपर में भी अच्छा करना होगा, ठीक है, तभी आपका सिलेक्शन होगा। क्योंकि आप किसी भी सेंटर में चले जाओ, अदर का चांस तभी होगा जब वो बंदा हर चीज़ में अच्छा करेगा, ठीक है। चलो।
इससे पहले दोस्तों हम आगे बढ़े, आपसे एक रिक्वेस्ट है। तो दोस्तों देखो, आप वीडियो देख ही रहे हैं कैसी बनाई गई है, कैसी इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही है। ऐसी वीडियोस अगर आपको और चाहिए तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, आपका ही फ़ायदा है। और साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि यार और भी लोग आके जुड़े हमारे साथ, उनको गलत इन्फॉर्मेशन ना मिले, एकदम सही इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पे मिलने वाली है। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। अब चलो हम अपने नेक्स्ट रेजिमेंट और सेंटर की तरफ बढ़ते हैं। अब बात करें छठवें नंबर की तो दोस्तों नेक्स्ट सेंटर है हमारा Maratha Li infantry, जो कि पड़ता है दोस्तों आपका Belgaum में। तो यहाँ पर भी अमूमन आपको 50 का Batch मिल जाएगा, चाहे जीडी हो चाहे ट्रेडमैन। और साथ में दोस्तों आपको 25 से 30 या फिर 35 बंदे आराम से पकड़े जाते हैं। टाइमिंग की बात करें दोस्तों तो 5:45 पूरी टाइमिंग दी जाती है। साथ में ट्रैक, यहाँ पे ट्रैक बहुत अच्छा है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर जो रनिंग होती है वो कि स्टेडियम में होती है जिसका नाम है शिवाजी स्टेडियम। उस स्टेडियम में 400 मीटर के आपको 4 चक्कर लगाने पड़ेंगे। एकदम रनिंग ट्रैक है, जैसे मिल्खा सिंह आपको ट्रैक पे दौड़ते हुए दिखते हैं ना, दिखते हैं मूवीज़ में या फिर और कहीं पे, सेम वैसा ही एकदम ग्राउंड है, आप वहाँ पे अच्छे से रनिंग कर सकते हैं। लेकिन जो लोग रोड पे रनिंग करते हैं और जूते में रनिंग करते हैं उनको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, तो आप देख लो अपनी तरफ से। इसमें दोस्तों अदर्स की अगर बात करें तो अदर्स का उतना चांस नहीं होता है, ठीक है, अदर्स का उतना चांस नहीं है, काफ़ी कम बच्चे 10 से 20% चांस होता है अदर्स का, अदरवाइज़ अदर्स का इसमें ज़्यादा चांस नहीं होता है। तो जो लोग अदर्स से हैं वो थोड़ा ट्राई करें इस सेंटर में ना जाने की। अब दोस्तों ध्यान से सुनना, मैं आपको 4 सेंटर लगातार बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले JAK Rifles, उसके बाद ASC centre Bangalore, फिर JAT Regiment, उसके बाद राजपुताना Rajput Regiment, ठीक है। तो JAK Rifles की बात करें तो दोस्तों JAK Rifles इसकी भर्ती होती है आपकी Jabalpur में। यहाँ पर भी इन सब सेंटरों में जितने 4 सेंटर हैं इन सब सेंटरों में 50 का Batch बनता है, उससे ज़्यादा Batch नहीं बनता। एएससी की बात करें तो एएससी में अगर ज़्यादा बंदे पहुँच जाते हैं तो थोड़ा बढ़ा देते हैं, अदरवाइज़ 50 का ही Batch बनता है, ठीक है। तो JAK Rifles में आपकी जो रनिंग होती है वो रोड रनिंग होती है, यहाँ पर भी फिक्स ट्रैक नहीं है और अमूमन जो इसमें बंदे पकड़ते हैं 25 से 35 बंदे आराम से पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आ गया। और साथ में दोस्तों यहाँ पे जो है अदर का बिल्कुल चांस नहीं होता, JAK Rifles की बात कर रहा हूँ। अब बात करें एएससी की, एएससी में आप जानते हैं कि यहाँ पे अदर को तो लेते ही नहीं है, ठीक है, यहाँ पे अदर को बिल्कुल नहीं लेते। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ का जो ट्रैक है वो ग्राउंड रनिंग होती है, 400 मीटर की रनिंग होती है। और एक बात जो आपको नहीं पता होगी, ASC centre में जो है आपकी सिर्फ जीडी की वैकेंसी आती है, ठीक है, सिर्फ जीडी की वैकेंसी आती है।
अब बात करें दोस्तों JAT Regiment जो कि Bareilly में पड़ता है, तो JAT Regiment में यहाँ पे कास्ट वाइज सिस्टम है JAT Regiment, और साथ में जो Rajput Regiment है इसमें भी, इसमें कास्ट वाइज बंदों को लेते हैं। तो अदर का तो आप मान के चलिए चांस ही नहीं है, क्योंकि जो लोग जाट में कुछ जाति होती है उनको फिक्स किया होता है, सिर्फ वही बंदे रनिंग कर सकते हैं। तो वैकेंसी भी उतनी ज़्यादा नहीं आती है इन दोनों सेंटर में। JAT Regiment आपका Bareilly में पड़ता है, Rajput Regiment आपका Fatehgarh में पड़ता है। तो देख लीजिए इन सेंटर में जाने का कोई फ़ायदा नहीं है, जिनका सेल्फ सेंटर है वही जाएं इस सेंटर में, क्योंकि यहाँ पे अदर सेंटर का बिल्कुल चांस नहीं होगा। और यहाँ पे जो ट्रैक है वैसे 400 मीटर का होता है, तो ट्रैक अच्छा है रनिंग करने के लिए, टाइमिंग भी आपको इन सेंटर में अच्छे से दी जाती है। तो दोस्तों ये थे 10 सेंटर जहाँ पे आपको सिर्फ 50 बंदों का Batch बनता है। उसके अलावा मैंने आपको और भी बहुत सारी चीज़ें इनके बारे में बता दी। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई दोस्तों, लेकिन मुझे पता है आपको ये इन्फॉर्मेशन बिल्कुल अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो यार लाइक करो ना, चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर भी कर ही दो। बाकी दोस्तों रही हमारी तरफ से बात, तो हमारी तरफ से आपको फुल इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलेगी। आपको देरी है चैनल को सब्सक्राइब कर लेगी और बेल आइकन को प्रेस करने की। तो इस वीडियो में इतना ही था, मिलेंगे अगली एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।